नमस्कार, आज आपको मिलवाऊंगी अपने गार्डन के सबसे ऊधम मचाने वाले मेहमान से। ये देखिए मूषक राज, खूब इन्होंने धमाल मचाया था पिछली रात, पर आज की रात ये कैद हो गए। और देखिए पिंजरे में कितना छटपटा रहे हैं जनाब, निकलने की भरपूर कोशिश करने में लगा हुआ है कि किसी तरह से गेट खुल जाए और मैं निकल भागूं। ये देखिए कोशिश करने में कोई कमी नहीं छोड़ रहा है। ये देखिए पूरी की पूरी ताकत झोंके दे रहा है कि किसी तरह से गेट खुल जाए, पर ये गेट नहीं खुलेगा। ये गेट तभी खुलेगा जब मैं इसको खोलूँगी। और बेचारा ना इतना दहशत में कि जो मैंने रोटी लगाई थी एक भी इसने टुकड़ा नहीं खाया है। पूँछ में भी थोड़ी सी इसकी चोट लग गई है, बिस्किट में खिलाने की कोशिश कर रही हूँ क्योंकि मेरा बेटा बहुत ज़्यादा परेशान है, सुबह से बेचारा मर जाएगा, छोड़ क्यों नहीं देती। अब जाऊँगी छोड़ने, चूँकि गार्डन मेरा है तो ये भी काम मेरा ही है, कोई नहीं जाएगा। तो चल भाई अंजू सचान लेके चलते हैं पिंजरे को, इसको छोड़ के आते हैं इसके बाकी के फैमिली मेम्बर्स के साथ, इसको ज़्यादा परेशान करना ठीक नहीं। और ये देखिए नीचे मैं लेके आई, इसको यहाँ पे छोड़ दूँगी तो यहाँ पर इसके बहुत सारे साथी संगाती मिल जाएंगे और ये खुश हो जाएगा। अब देखिएगा इसकी खुशी किस हद तक जाती है। ये देखिए ऐसे उछल उछल के भगा कि पता नहीं कितने जन्म जन्मांतर से इस पिंजरे के अंदर कैद है। चलिए भाई ये तो हो गया खुश। अब बताती हूँ इस पिंजरे का हाल। दिवाली के पहले अपनी फैमिली से पूजा जी की समस्या थी कि उनके गार्डन में चूहे बहुत हैं, मिट्टी खोद के चले जाते हैं। तो देखिए आपके पास अगर गार्डन है, कुछ पेड़ पौधे हैं तो चूहों का आना भी लाजमी है। मेरे पास भी आते हैं, मुझे लगता है महीने में दो चक्कर तो लगा ही लेते हैं। पर मेरे लिए सबसे विश्वसनीय तरीका मेरी ये चूहेदानी, हमेशा मैं इसको गार्डन में छोड़ के रखती हूँ और जब भी ये चूहे आएंगे कुछ ना कुछ निशानी छोड़ के जाएंगे, पॉटी वगैरह कुछ ना कुछ आपको दिख जाएगी। बस आप इसमें रोटी लगा दीजिए, या तो आप एक काम कर सकते हैं, रोटी हमेशा इसमें लगा के अपने गार्डन के किसी भी कोने में रख दीजिए। देखिए अब समस्या क्या आती है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि इसमें चूहे आए तो पर रोटी खा के चले गए, चूहे नहीं फंसे। तो देखिए यहाँ पर ये हुक जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर हम लोग फंसाते हैं रोटी। अब कुछ एक दो ज़रूरी बातें हैं, अगर इनका आप ध्यान रखेंगे तो निश्चित रूप से आपके चूहे फंसेंगे। देखिए ये जो हुक मैंने फंसाया, देख रहे हैं आप, बहुत हल्का सा यहाँ पर फंसा होता है। अब ये अगर अच्छे से नहीं फंसा तो चूहे यहाँ से घुसेंगे और रोटी आपकी खा के चले जाएंगे। ये देखिए रोटी का साइज आप देखिए, रोटी का साइज़ मोटा लगा है तो इसको जब आप चूहा खींचेगा तो हुक यहाँ से निकलेगा ही निकलेगा। देखिए उधर से चूहा घुसेगा, रोटी आगे खींचेगा तो यहाँ से हुक निकल जाएगा। पीछे से मैं हाथ डाल के दिखा रही हूँ, आप सोचिए कि इधर से चूहा जा रहा है और जब रोटी खींचेगा तो रोटी जाएगी आगे की तरफ। ये देखिए कुछ इस तरह से जैसे ही चूहे ने रोटी खींची तो ये रोटी मेरी मोटी है, बारीक नहीं है, इसलिए रोटी नीचे नहीं आई। हाँ ये गेट ज़रूर बंद हो गया क्योंकि प्रेशर लगा तो ये हुक यहाँ से ऊपर से निकल गया। बस यही छोटी सी टेक्निक है। आपने अगर बहुत बारीक साइज़ की रोटी लगाई तो रोटी खा के चूहे भग जाएंगे। अब ये पीछे का गेट हमने ऑलरेडी बंद किया था, ये हम लोग तभी खोलेंगे जब चूहा अंदर होगा और चूहे को हमें बाहर निकालना होगा तभी।
तो बस मोटे साइज़ की आप रोटी लगाएंगे। इसमें अगर आपने आलस किया कि आपने ब्रेड का टुकड़ा पड़ा है वो लगा दिया या बहुत बारीक साइज़ की रोटी लगा दी, तो कई बार क्या होता है ना कि हल्के से भी वो रोटी का टुकड़ा नीचे आ जाएगा, हुक ऊपर से नहीं निकल पाएगा, तो बस चूहों को तो रोटी मिल गई, खाना मिल गया, चूहे खा के भग जाएंगे। चलिए अब चूहों को आकर्षित करने के लिए थोड़ा सा और इसमें हमें क्या ऐड करना है, इस रोटी में हम लगाएंगे घी या बटर, पर दोनों में से आप प्रेफरेंस दें, आप प्राथमिकता दें अपने घी को, क्योंकि घी की खुशबू दूर तक फैलती है और चूहों को घी की खुशबू बहुत पसंद आती है, तो इसकी तरफ खींचे चले आएंगे घी की खुशबू से और रोटी खाएंगे। चलिए फ़िलहाल के लिए चूहादानी नहीं है, चूहे तंग कर रहे हैं, तो एक और तरीका आप आजमा सकते हैं। कुछ एक आप ले सकते हैं लहसुन की कलियाँ, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से लेंगे। फ़िलहाल तो मेरे पास एक ही चूहा था, भाग गया, तो मैं सिर्फ दो कलियों से बना के बता रही हूँ। आप ज़रूरत के हिसाब से आप इसको घटा बढ़ा सकते हैं। दो लहसुन की कलियाँ मैंने यूँ ही क्रश कर ली छिलके समेत, और इसको आप किसी भी बर्तन में डाल देंगे। साथ ही साथ एक छोटा चम्मच मैंने लिया हुआ है लाल मिर्च। दोनों की क्वांटिटी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से रखेंगे। और साथ ही साथ इसमें डालेंगे गर्मा गर्म पानी। गर्म पानी में लहसुन का फ्लेवर अच्छे से घुल मिल जाएगा। सुबह के वक्त हम लोग इसको बना के रख देंगे और रात में जहाँ पर चूहे दुखी करते हैं उस गमले की मिट्टी में इसको छिड़क देंगे, तो लहसुन का फ्लेवर भी चूहों को नहीं पसंद है और तीखी तीखी लाल मिर्च भी उनको नहीं पसंद है, तो इसकी खुशबू से वो दूर भग जाएंगे, आपके गार्डन की मिट्टी नहीं खोदेंगे। और एक बार पिंजरेदानी भी ला के देखिए, मेरा तो सबसे विश्वसनीय तरीका है। इसी तरह से आप रोटी फंसाएंगे, बाहर छोड़ देंगे तो आप भी खुश और चूहे भी खुश। तरीका अच्छा लगा तो कोई ना कोई आजमा के देखिए, आप भी चूहों से निजात पाइए और वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। और भी ढेर सारे जुगाड़ करने के लिए चैनल का हिस्सा भी बनिए, घंटी ज़रूर बजाइए और अपने साथ साथ बाकी किसी और की भी समस्या तो उनको भी वीडियो शेयर ज़रूर कर दें। जल्दी मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए चूहे आपके गार्डन से भाग जाएं ऐसी उम्मीद करती हूँ। Thank you.